हेलो दोस्तों आपका स्वागत नए वीडियो में आज की इस वीडियो में आपको पताने हैं आई क्यों फाइब जी में किस तरह से लॉक की स्क्रीन पर नाम लिख सकते हैं और अल्वेज ऑन स्क्रीन सेटिंग कर सकते हैं दोस्तो आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे किस तरह से color दिखाई दे रहा है किस तरह से set हो गया है तो दोस्तो डा आपके mobile पर दाऊलोट कर लिजेह और कर सेटिंग कर लिजे फिर आपको अपने स्क्रीन पे सब दिखाई देगा नुश्कर दोस्तों मैं हूर जैस्वाल आप देख रहे हो टेकनिकल आर्जम दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं इसका नाम है इसका रेटिंग देख लिजे रेटिंग 4.2 का रेटिंग है AOLO for me is on Lake Play Store से दोस्तो आपको क्या करना है अपलिकेशन डाउनलूड कर लेना है और जैसे आपकी मोबायल में डाउनलोड हो जाता है दाउनलोड होने के बाथ दोस्तों दौ-चार permission का option आता है तो आपको क्या करना है permission देना बश्क्तिन के बाद कुछ setting है वह में आपको बता देता हूं किस तरह से आप setting कर सकते हैं जैसे आपका mobile अगर बन करते हो अगर आप को नाम लिखके रखना चाहते हो अपना नाम जिकना चाहते हैं स्क्रीन पर तो आपका नाम दिखाई देगा अगर उस नाम का color अलग लग चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो चलिए डाउनलोड हो गया मैं इसको open करता हूं application को और open करने के बाद दिखाता हूं किस तर से आपको permission देना है चलिए हमारा application open करता हूं यहाँ पर एक्सेप्ट पर करता हूं चलिए हमने accept पर क्लिक करता हूं यहां पर एलाव करता हूं तो मैं यहाँ पर क्या करता हूं एलाव कर देता हूं एलाव करने एक बाद इस सीधर है आ जाएगा आपके application वाला option में जहां आपको permission देना है कि आप यूज कर सके इस तरह permission में ने दे दिया फिर से एक बड़ एलाव मांग रहा है तो चलिए हम notification के लिए तो यहां पर और आपको permission देना पड़ेगा चलिए यहां से भी हम notification वाला पर भी कर दिये ठीक है यहां से दो जगे से हमने permission दे दिया इस तरह आपको भी दे देना है चलिए आगे की सेटिंग आपको बताता हूं आपके मुबाइल में इस तरह का इंटरफेस आपको सो होना शुरू हो जाएगा तो दोस्तों जैसे आपको इस तरह के इंटरफेस चालू हो जाता है तो आपको क्या करना सबसे उपर दिया है सर्विस तो आपको सर्विस पर क्लिक करना है देख रहे हैं दोस्तों सर्विस में क्या क्या है यह सब ऑप्षन दिया है यह सारे सर्विस जैसे दिया है दोस्तों आपको ऐसे सेम ही रहने देना है कुछ भी समें चेंजिंग नहीं करना है चलिए दूसरा दोस्तों दे दिया है वाच वाच फेश कस्टमाइज तो दोस्तों चलिए दूसरा ओप्षन पर हम क्लिक करते हैं तो आपके दूसरे ओप्षन पर क्लिक करके अंदर आ जाना है तो यहां पर दिया इसका साइज आप जो आपकी मोबाइल के स्क्रीन पर मतलब जो घड़ी दिखाई देगा वाच उस आपके घड़ी का कलर आप कौन से घड़ी का कलर रखना चाहते हैं उस परकार से दोस्तों आप अपने घड़ी का कलर रख सकते हैं जैसे चलिए हमने पहला नंबर पर क्लिक किया पहला ही रहने देते ठीक है यह पहला हो गया और दूसरा आ रहा है दोस्तों जो आपकी मोब दोस्तों यहां पे color आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो तो चलिए हम इसमें green रखें ग्रीन रहने देते हैं तीसरा आता है दोस्तों मिनट यानि कि माल लेजिए एक बच के 35 मिनट हो रहा है अगर उसका मिनट का color आप चेंज करना चाहते हैं तो यहां से आप अपने उस मिनट का color अपने हिसाब पे सो करेगा दोस्तों यहां पे नीचे दिया है इस पर दोस्तों से आपको तो सब पैसा भरना पड़ेगा पर ऐये वाला घड़ी है फिलाल दो फ्री एक चलिए मैं इस में क्लिक कर देता हूं इसाफ क्लिक कर देना है है को सिर्ट पर इसेट हो गया और आपकी इसकृंट आप अपने नाम लिखनागा चाहते हैं तो नाम भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं तो अपनी साब से आप डिटल फाइक्ट कर सकते हैं दूसरा दिया है एक आपको horse color यानि कि उसका color आपको बताया था उस तरह से आप अपने घंटे का ही, यानि कि कितना गंटा कितना हो रहा है, तो आप चेंज कर सकते हैं, फिर आपको नीचे आ जाना है, यहान पर दिया है O Entre S screen memo, यानि कि screen पर आप जो भी अपना नाम लिखना चाहते हैं, तो यहां से आप फिलाल में लिखा है टेकनिकल आर्जम, तो दोस्तो इस तरह आप अपनी जगा पर अपने नाम लिख सकते हैं, जैसे आप अपनी स्क्रीन बन करेंगे, तो वहाँ पर टाइम बेट्टी और साथ में आपको ऐसा जो भी आप अपने नाम लिखते हो, तो आपक कलर चाहें ऋकलर आप सेट कर सकते हो हुसक दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ अपने इस स्क्रीन पे दोस्तों आप मेरे स्क्रीन पहें डिख रहें किस तरह से अप्र गर दिखाई दे रहा दे रहा है किस तरह में ले क् Ungalo करेंगा तो आस आप अपलिकेशन